अगर आप भी लेना चाहते हैं देश दुनिया की तमाम जानकारी तो आज ही सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को। साथ ही नीचे दिए बेल आइकन को जरूर दबाएँ ताकि हर अपडेट आप तक पहुँच सके।
नमस्कार, आप देख रहे हैं प्रभासाक्षी और मैं हूं आपके साथ रेणु तिवारी। यह हमारा खास प्रोग्राम है सजना है मुझे, जिसमें आज हम बात करने जा रहे हैं कि सर्दियों के मौसम में आप अपने स्किन और बालों का ख्याल कैसे रख सकते हैं। इस विषय पर हम स्पेशल बातचीत करेंगे। वेलनेस एक्सपर्ट हैं हमारे साथ प्रीति सेठ, जो बताएंगे इस विषय पर विस्तार से। मैम, बहुत बहुत स्वागत है आपका प्रभासाक्षी में। मैम, जैसा कि मैंने आपको पहले ही बताया कि एक्स चेहरा और बाल सबसे ज़्यादा सर्दियों में ख़राब होता है, तो इस पे एज एक्सपर्ट आप क्या कहना चाहेंगे?
मैं एक्चुअली नहीं मानती कि चेहरा और बाल सर्दियों में ख़राब होता है। मुझे लगता है it's a beautiful weather, it's just that हम उसको मेंटेन कैसे करना है वो हम नहीं जानते या फिर हम वो करते नहीं हैं। सो, अगर आप मुझसे पूछो तो मैं बोलूँगी कि ये राइट वेदर होता है बालों को ग्रो करने के लिए भी और स्किन को भी रिफ़्रेशमेंट लगती है। सो, और इस टाइम पर फूड भी, और अगर आप मार्केट में फ्रूट देखो तो वो भी बहुत अच्छे मिलते हैं। सो, आप अपने फेस को, जो हम मेजरली मुझे प्रॉब्लम सुनने में मिलती है कि हेयर फॉल बहुत हो रहा है या डैंड्रफ बहुत हो रहा है या स्किन क्रैक हो रही है या फिर स्किन इच्ची लग रही है, ड्राई लग रही है। सो एक्चुअली हम लोग अगर अपनी स्किन रेजीम को फॉलो करते हैं, जिसको क्लेंजिंग, टोनिंग, मॉइस्चराइजिंग बोलते हैं, अगर आप वो रेगुलर करते हो तो आपको ये वाले फीलर्स नहीं आएंगे। सो, अगर आप घर का पूछो मुझसे तो आपके किचन में ही इतनी सारी चीज़ें हैं जिसको लगाकर आप अपना फेस बहुत अच्छा कर सकते हो। आप बनाना उठाओ, बनाना खा भी लो और आप अपने फेस पे भी बनाना लगा लो, which is because it is very very good, high in potassium, आपकी स्किन को भी नरिश करता है। और आप बनाना को अच्छे से मैश कीजिए और आप उसमें दालचीनी का पाउडर मिलाइए। It's a very good pack. आप अपने रूट्स में और सर में लगाइए for forty five minutes. Trust me, आपके बाल ऐसा लगेगा जैसे आप हेयर स्पा करा के आए हैं। और दूसरा, मैं बहुत लोग अनियन रूट्स में लगाते हैं। सो अगर आप उस अनियन जूस में बीट रूट जूस मतलब चुकंदर जूस भी मिला लेंगे तो एक तो आपके बालों में से डैंड्रफ भी चला जाएगा और दूसरा आप हेयर ग्रोथ भी, आप मतलब फॉल भी रुक जाता है। सो नॉर्मली लोग ये कम बॉदर करते हैं कि मुझे फॉल बहुत हो रहा है। एक्चुअली फॉल तो होगा, आप देखिए ना हमारी बॉडी में सबसे ब्रिटल एरिया जो ईजिली टूटता है वो बाल ही होता है, तो वो टूटेगा। बट हमें ये ध्यान देना है कि क्या जितने टूट रहे हैं उससे डबल उग रहे हैं कि नहीं उग रहे। अगर वो नहीं हो रहा तो you definitely need a professional help, या आपको कंसल्ट करना चाहिए। और अगर गिर रहे हैं और आपको लगता है कि आपके बाल उग भी रहे हैं, then I don't think so it's a concern. So आप बालों को विंटर्स में आप सर्द होने से पहले आधा एक घंटा पहले आप एक बहुत अच्छा सा तेल घर में बना के रख सकते हैं, जिसमें कि आप इक्वल पोर्शन में कोकोनट ऑयल डालिए, कैस्टर ऑयल डालिए, आलमंड ऑयल डालिए और उसमें थोड़ा सा अरोमा ऑयल है रोज़मेरी एंड पेपरमिंट। आप देखिए, आप उसको रेगुलर लगाइए, आपके बाल गिरने और झड़ने बंद हो जाएंगे और आपको बहुत अच्छी कंडीशनिंग भी मिलेगी। और और रेमेडी इज़ आप अपने बालों में हफ्ते में एक बार एलोवेरा आपको प्योर भी मिलता है और आपके घर में अगर पेड़ लगा हुआ है तो आप बस उसे you know घिसिए और उसका निकालिए जूस। और आप एलोवेरा जो आप बनाते हो पल्प, उसके अंदर अगर आप विटामिन ई का कैप्सूल डाल के रूट्स में लगा लेंगे तो वो भी आपके बालों के लिए बहुत अच्छा है। और स्किन पे भी मैं बड़ा बेसिक बोलूँगी, अगर आपकी बहुत ड्राई स्किन है, आपको ऑयली नहीं है, दाने वाने नहीं है, तो आप सिंपल कोकोनट ऑयल मुंह पे लगाइए, it is very very good. आप घर में जो मलाई होती है या कच्चा दूध, आप उसको रोज़ लगाइए, because वो भी as you know lactic acid ही होता है उसमें, वो भी आपकी स्किन के लिए बहुत अच्छा ब्लेमिशेस को हटाता है। एक बहुत अच्छी रेमेडी है जो मैं आप सबके साथ शेयर करना चाहती हूँ फॉर फेस। अगर किसी को पिगमेंटेशन है because of thyroid और एनी मेडिकल कंसर्न की वजह से है, अगर आप नहीं जा सकते किसी क्लिनिक, सो बेटर है, सबसे अच्छा चावल होता है, उसको आप रात को या तो दूध में या फिर पानी में भिगा दीजिए। दूध में भिगाएंगे तो बहुत अच्छा होगा, और आप कच्चे दूध में, उबला हुआ नहीं, तो आप उसको रात को भिगाइए और सुबह उसका छोट पेस्ट बना लीजिए। आप अपनी पूरी बॉडी में लगाइए, आप अपने फेस पे लगाइए, आपकी त्वचा चमकेगी, आपको इतना अच्छा फील होगा, नरिश्ड। आप ये रेगुलर कर सकते हैं फॉर पिगमेंटेशन, आपकी पिगमेंटेशन भी धीरे धीरे ख़त्म होनी शुरू हो जाएगी। Papaya has an enzyme called papain, अगर आप वो पपाया भी मैश करके अपने फेस पे लगाते हो वो भी बहुत अच्छा है। एंड द बेस्ट, आप सब लोग पाइनएप्पल खाना शुरू कर दीजिए। सुबह उठते हैं आप पाइनएप्पल जूस लीजिए फ्रेश। मैं कुछ भी बात कर रही हूँ, मैं टिंड बात नहीं कर रही हूँ, मैं पैक्ड फूड की बात नहीं कर रही हूँ, मैं फ्रेश जूस की बात कर रही हूँ। पाइनएप्पल में एक एजेंट होता है ब्रोमेलान, एक इंग्रेडिएंट होता है which is very good anti ageing, आपकी फाइन लाइंस पे काम करेगा, आपकी इम्यूनिटी बूस्ट करेगा because it is rich in vitamin C. और अभी ऑरेंजेस और कीनू इतने हैं, आप खाते हैं उसका प्लीज़ छिलका मत फेंकिए, उसको पील को सुखाइए और उसका पाउडर बनाइए और आप अपने फेस पे और अपने बालों पे भी लगाइए। It will really really help you.
Okay ma'am, ये तो आपने चेहरे की बात कही, जैसे डैंड्रफ की भी बहुत ज़्यादा समस्या होती है और उस चीज़ को कैसे हटाया, जैसे घर पर ही हम डैंड्रफ के लिए क्या कर सकते हैं?
Dandruff is related to stress. सबसे पहले तो आप स्ट्रेस कम कीजिए, ठीक है।
ओके।
दूसरा बात, dandruff is related to what shampoo are you using या how clean your hair are. So आप अपने बालों की क्लीनलीनेस एंड हाइजीन का ख्याल रखिए। दूसरा, घर पे आप डैंड्रफ, जैसे मैंने बताया था, आप अनियन जूस में चुकंदर जूस मिला के अगर लगाते हैं तो आप डैंड्रफ को कम कर सकते हैं। आप पेपरमिंट मिलती हैं या फिर कपूर और नारियल का तेल भी अगर आप लगाते हैं तो उससे भी डैंड्रफ कम हो जाता है। और ध्यान दीजिए कि आप गर्म पानी से सर नहीं धो रहे हैं। अगर आप गर्म पानी से सर धो रहे हैं तो आपको डैंड्रफ होगा ही होगा।
आखिरी क्वेश्चन आपसे पूछना चाहूँगी कि हमारी डाइट का हमारे चेहरे और हमारे शरीर पर कितना असर पड़ता है?
आई थिंक मैंने पहले इंटरव्यू में बात बोली थी कि आपकी बॉडी ये दिखाती है कि आप क्या खाते हो। सो, मैंने बताया था कि मुझे देख के पता चल जाता है कि ये बहुत जंक फूड खाता है या फिर ये बहुत ऑयली या इम्बैलेंस डाइट खाता है। हमारी बॉडी और हमारा चेहरा डिपिक्ट करता है कि हम क्या खाते हैं, तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि हम क्लीन खाएं। मैं ये कभी नहीं बोलूँगी कि do not enjoy, please keep one day for your favourite food. बाकी सारे दिन आप हेल्दी खाइए। अपनी बॉडी को, हमारी बॉडी नेचुरल चीज़ों से बनी हुई है, सो आप नेचुरल चीज़ें दीजिए बॉडी को। अपनी बॉडी को विटामिन सी रिच रखिए, आप बॉडी को मैग्नीशियम जिंक दीजिए, आपके ना बाल गिरेंगे और आपकी बॉडी भी अच्छी रहेगी। और अब अपने पेट की, विच इज़ कॉल्ड गट, अगर आपकी लीकी गट है ना, नो मैटर आप कुछ भी करें आपको उसके रिजल्ट्स नहीं मिल सकते। तो आप अपने पेट को डिटॉक्सीफाई करते रहिए। आप रात को एप्पल को जूस निकाल के उसको बॉईल करके उसमें सिनेमन डाल के रोज़ रात को पीजिए। आप देखिए आपको विटामिन ए मिलेगा, आपकी बॉडी की इम्यूनिटी बूस्ट होगी और आपका फेस भी बहुत अच्छा हो जाएगा। सो, बहुत इंपॉर्टेंट है आप अपनी डाइट का ख्याल रखिए अपने फेस के लिए और अपनी बॉडी के लिए।
ओके मैम, मैम इन तमाम जानकारी के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया। तो हम बात कर रहे थे प्रीति सेठ से, जिन्होंने बताया कि कैसे सर्दियों में अपने स्किन का और अपने बालों का और पूरे शरीर का कैसे ध्यान रखा जा सकता है। ऐसे ही लेटेस्ट अपडेट के लिए देश दुनिया की तमाम खबरों के लिए आप बने रहें प्रभासाक्षी के साथ। नमस्कार।